A2B2 STUDY के यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आईटीआई के सभी छात्रों के लिए इंजीनियरिंग ड्राइंग का एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस का पूरा सॉल्यूशन कराने वाले हैं, इसलिए आज की क्लास महामैराथन क्लास होने वाली है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आपके इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए आपकी इंजीनियरिंग ड्राइंग और थ्योरी का पेपर एक साथ ही होने वाला है, जिसमें कि आपके सीबीटी एग्जाम में छः नंबर का इंजीनियरिंग ड्राइंग का एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाने वाला है। तो दोस्तों, निमी ने ही हाल ही में एक पीडीएफ जारी किया है और उस पीडीएफ में कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और वो उसी पीडीएफ से पूछे जाएंगे। तो आज की इस वीडियो में हम आपको उस पूरी पीडीएफ का फुल सॉल्यूशन बताने वाले हैं और ये सभी ट्रेड के छात्रों के लिए है और हम आपको हिंदी और इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में आपको पूरा उसका सॉल्यूशन आज बताने वाले हैं। तो अगर आप आज की ये वीडियो देख लेते हैं तो आपको एग्जाम से लेकर के अभी तक कोई भी अदर वीडियो देखने की पूरी आवश्यकता नहीं होगी। तो चलिए सीधे स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, स्क्रीन पर आपको एक पीडीएफ दिख रहा होगा जो कि हाल ही में निमी ने जारी किया है। इस पीडीएफ में कुल 20 क्वेश्चंस हैं और इस 20 क्वेश्चंस में से ही आपको एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए हर एक प्रश्न को हम काफ़ी डिटेल में समझने वाले हैं। अगर आपको कोई भी प्रश्न समझ में नहीं आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताइए, हम आपको उसका फिर से सॉल्यूशन देने का प्रयास करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हमारा आज का पहला जो प्रश्न है वो है which is the largest size of driving seat. दोस्तों, ड्राइविंग सीट का सबसे लार्जेस्ट साइज क्या होता है, यही आपको बताना है। तो क्या आपने ड्राइविंग सीट पहले कभी देखा है? चलिए हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। दोस्तों, हालांकि अब तो आपका पेपर एमसीक्यू बेस्ड होने वाला है, पर पहले जो इंजीनियरिंग ड्राइंग का पेपर कराया जाता था उसके लिए एक ड्राइंग सीट दिया जाता था, यानी एक आपका इस प्रकार का एक पेपर दिया जाता था। इस पेपर में आपकी साइज वगैरह भी लिखी होती थी। तो इसमें जो ए जीरो जो साइज़ थी ये पेपर की सबसे बड़ी साइज कहलाती थी। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे, ये पेपर तो आपने देख ही लिया और बहुत छात्रों ने पेपर देखा भी होगा। तो दोस्तों, which is the largest size of driving seat, तो इसका करेक्ट आंसर होगा A zero. Option number A जो हमारा यहाँ पे है बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों, यहाँ पे आपके क्वेश्चंस हैं और यहाँ पे आपका option number A, B, C और डी यहाँ पे आपको ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आपको ये पीडीएफ भी मिल जाएगा। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा Teligram चैनल का, वहाँ पर आपको Teligram चैनल को ज्वाइन कर लेना है। वहाँ पर आपको इस पीडीएफ का लिंक भी मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाके बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन पे आते हैं, विच फिगर is hexagon. दोस्तों, हेक्सागोन इनमें से कौन सा फिगर है जो कि हेक्सागोन है? आपको चार ऑप्शन दिख रहे होंगे, एक यहाँ पे, दो, तीन, चार। इनमें से कौन सा हेक्सागोन है? तो दोस्तों, हेक्सागोन एक ऐसा सिंबल होता है जिसकी छह भुजाएं होती हैं। वहीं आपके पेंटागोन होता है, पेंटागोन में आपके एक, दो, तीन, चार और एक पाँच, यानी अगर पाँच भुजाएं हैं तो ये आपका पेंटागोन कहलाता है। वहीं अगर आपके यहाँ पे छः भुजाएं हो जाती हैं, यानी आप देखेंगे तो दूसरे ऑप्शन में एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक, ये छः, यानी अगर छः भुजाएं हैं तो ये आपका हेक्सागोन कहलाता है। दोस्तों I think आपको प्रश्न काफ़ी अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो हेक्सागोन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है which is roller brush. Which is roller brush बहुत ही आसान प्रश्न है। आप सभी ने अपने घरों में कभी ना कभी तो पेंट वगैरह या फिर रोलिंग से पेंट वगैरह करवाया ही होगा। तो रोलिंग ब्रश जो होता है, आपने देखा होगा जो मिस्त्री होते हैं जो कि आपके घरों में पेंट वगैरह करते हैं तो उनके पास इस प्रकार का एक रोलर होता है, जो कि अगर इस रोलर से, अगर ये मान लीजिए आपका ये दीवार है, ठीक है, ये आपका वाल है, जब ये रोलर से इस पर एक बार ऐसे चला देते हैं तो ये आपका रोलर पूरा इतना जो होता है वो बहुत ही जल्दी रंगा जाता है या फिर पेंट हो जाता है। तो रोलर जो होता है ये पेंट में काफ़ी सुविधा प्रदान करता है और इससे काफ़ी आसानी से पेंट वगैरह किया जाता है। तो रोलर ब्रश के बारे में तो आप बहुत ही अच्छे से जानते होंगे। तो यहाँ पे रोलर ब्रश जो है ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग में और आपका एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है, तो आपको ज़्यादा पढ़ने की भी आवश्यकता नहीं है, बस आपको प्रश्न को एक से दो बार अच्छे से पढ़ना होता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, which is the symbol of fillet welded joint. दोस्तों फिलेट वेल्डेड जॉइंट का एक सिंबल होता है, वही आपको इस प्रश्न में पूछा हुआ है। तो आपको क्वेश्चन पूछेगा कि फिलेट वेल्डेड जॉइंट का सिंबल क्या होगा। दोस्तों आपको बता दें कि जो इंजीनियरिंग ड्राइंग का पेपर होता है वो टोटल इंग्लिश में ही होता है। तो अभी तक तो जो भी पेपर कराया गया है वो इंग्लिश में ही कराया गया है, हिंदी लैंग्वेज में पेपर नहीं कराया जाता है। तो आपको प्रश्न समझ में आ जाएगा, इतना आसान होता है। तो यहाँ पर symbol of fillet welded joint का आपको पूछा गया है। तो फिलेट वेल्डेड जॉइंट का जो सिंबल होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी जो हमारा है ये होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर। अगले प्रश्न चलते हैं, पांचवा क्वेश्चन हमारा है, what is the name of pipe fitting. दोस्तों ये पाइप फिटिंग का कौन सा ये प्रकार है आपको बताना है। यहाँ पे आपको एक फिगर दिया हुआ है, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। आपने देखा होगा जो घरों में पानी की वायरिंग की जाती है ना, घरों में जो पानी की वायरिंग की जाती है उसमें क्या होता है, कुछ जो नल होते हैं उसमें आप तो नल लगा देते हैं, पर कुछ ऐसे होते हैं जिसे कि आप उस पर नल नहीं लगाते हैं, नल नहीं लगाते हैं और उस पर एक गुल्ली टाइप का आता है जिसे कि आप कस देते हैं और बाद में आपको जब भी आवश्यकता पड़ती है तो आप उस गुल्ली को निकाल करके वहाँ पर अपना नल वगैरह लगा लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो वो कुछ इसी आकार का होता है। यहाँ पे आपको छोटा दिख रहा होगा पर ये कुछ लंबा होता है और इसके जो ऊपर वाला सिरा होता है उस पर एक इस प्रकार का कटा हुआ भाग होता है, कुछ इस प्रकार का एक कटा हुआ भाग होता है। तो आपने देखा भी होगा कि ये जो गुल्ली कहलाता है, नॉर्मली जो वायरिंग करने वाले होते हैं वो वायरिंग करने के बाद ये गुल्ली ही वहाँ पे नलों में लगा देते हैं, पर वो नल जो होता है उसके बाद ही लगाने का काम करते हैं। तो ये नल होता है ये आपका क्या कहलाता है, ये आपका कैप कहलाता है। कैप यानी एक प्रकार से टोपी। तो ये टोपी लगा देते हैं वायरिंग के बाद, जो वायरिंग होती है पानी की, तो इसमें एक टोपी लगा देते हैं और बाद में टोपी लगाने हटाने के बाद वहाँ पे आपका नल वगैरह लगा दिया जाता है। तो I think आपको ये प्रश्न भी काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन हमारा है which view is obtained on the vertical plane. दोस्तों बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसमें आपको पूछा हुआ है कि वर्टिकल प्लेन में आपको कौन सा ये फिगर जो है वो दिखाई देता है। Which one view is obtained on the vertical view. Vertical यानी आपका ये होता है खड़े खड़े व्यू से आपको कौन सा व्यू नज़र आता है। दोस्तों अगर आपने first angle third angle projection नहीं पढ़ा है तो आपको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा। इसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो मिल जाएगा, अगर चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं, नहीं तो हम आपको यहाँ पर भी इसको समझा सकते हैं। मान लीजिए आपका कोई एक घर है, घर है, मान लीजिए आपका ये एक यहाँ पे एक यहाँ पे हम घर बना देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। ये आपका घर हो गया और ऊपर क्या हो गया, ये आपका छत हो गया। क्या हो गया, छत हो गया। और आपका घर है तो यहाँ पे आपका घर का कुछ पीछे वाला वाला भाग भी होगा, तो ये पीछे वाला भाग आपके घर क्या हो गया। तो मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो कि आपका यहाँ से आपके घर को देख रहा है, तो यहाँ पे अब जब आपको घर को देखेगा तो उसको घर के सामने वाला भाग ये भाग दिखाई देगा, यही भाग दिखाई देगा ना। जब ये सामने से देखेगा तो आपको सामने वाला भाग ही दिखाई देगा। तो जो सामने से भाग दिखाता है इसे बोलते हैं फ्रंट व्यू। वही दोस्तों अगर ऊपर से मान लीजिए छत के ऊपर से मान लीजिए कोई जहाज़ से जा रहा है और आपके ऊपर छत को देखता है, तो आपके छत को जब देखेगा, छत घर को देखेगा तो ऊपर से उसे केवल और केवल आपका छत ही दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा, छत ही दिखाई देगा। तो दोस्तों छत दिखाई देगा, इसका मतलब ये हुआ कि ये आपका टॉप व्यू कहलाता है। छत जो दिखाई देता है ऊपर से देखने पर उसको टॉप व्यू कहा जाता है। अगर वो सामने से देखता है और आपको घर का सामने का हिस्सा ही दिखाई देता है तो इसे कहते हैं हम, इसे कहते हैं फ्रंट व्यू। फ्रंट यानी सामने का, फ्रंट व्यू से हम बोलते हैं, फ्रंट VIEW, ठीक है, व्यू कहते हैं, फ्रंट व्यू। वहीं दोस्तों अगर वो व्यक्ति आपके ये घर को ही साइड से देखता है, मान लीजिए आपका छत हो गया और ये आपका साइड का भाग हो गया, तो अगर आपके घर को वो आके यहाँ से देखता है और यह साइड वाला व्यू देखता है तो ये साइड से देखने पर ये आपका कहलाता है साइड व्यू। क्या कहलाता है, साइड व्यू। तो I think आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि फ्रंट व्यू, साइड व्यू और टॉप व्यू क्या होता है। अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वीडियो को देख लीजिएगा, आपको और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया था कि विच व्यू is obtain, यानी कौन सा व्यू हमें प्राप्त होता है या फिर दिखाई देता है वर्टिकल प्लेन, यानी सीधे खड़े होने पर। तो हमको सीधे खड़े होने पर दिखाई देता है फ्रंट व्यू यानी सामने का भाग। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर ए हमारा फ्रंट व्यू यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको प्रश्न समझ में आ रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।
अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपको आईटीआई बेसिस की हर एक वीडियो भी प्रोवाइड कराते हैं। चैनल पर ऑलरेडी हर एक सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट अवेलेबल है और वहाँ पे बहुत सारी वीडियो भी अवेलेबल है जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से भी लाए गए हैं, जिसे देखने के बाद आपको हंड्रेड परसेंट ITI exam में हंड्रेड परसेंट आपको सफलता मिलेगी, इसकी सौ परसेंट गारंटी है। तो अब चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों अगला हमारा सातवां क्वेश्चन है name of the part marked X. दोस्तों यहाँ पे आपको एक फिगर दिख रहा होगा, यहाँ पे एक एक्स के रूप में मार्क्ड भाग है, इस भाग का आपको नाम बताना है। तो ये भाग आपको देखने पर ही पता चल रहा होगा कि ये कौन सा भाग है। दोस्तों नॉर्मली जो लकड़ी का काम करते हैं उनके पास एक इस प्रकार का औजार होता है जिसे कि नॉर्मली बोलचाल भाषा में रंदा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रंदा के नाम से आप जानते होंगे। तो इस भाग का इसका कार्य क्या होता है? तो इसका कार्य होता है, मान लीजिए कोई एक लकड़ी का ये पार्ट है और इस लकड़ी को पार्ट को छीलने का काम करते हैं, जो लकड़ी का काम करते हैं, तो इस पार्ट को एक प्रकार से इस पर इस लकड़ी को, अगर ये लकड़ी मान लीजिए गंदा है, इस पर किसी प्रकार का घास वोस लगा हुआ है, तो इस रंदे से जब उसे रगड़ते हैं तो ये आपका साफ हो जाता है। आपने प्लाई वगैरह देखा होगा, तो जो पेड़ से पेड़ों की लकड़ी कटी होती है उसको इस रंदे के माध्यम से ही साफ करते हैं और उसे प्लाई वगैरह जो कि आपको बहुत ही चिकनी देखने को मिलती है, तो इसी के द्वारा ही वो साफ किया जाता है। तो नॉर्मली आप सभी जानते होंगे इस रंदे के बारे में। तो यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा विड्थ। विड्थ क्यों होगा? आपको पूछा हुआ है कि ये एक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है वो क्या है। तो दोस्तों विड्थ यानी आपका होता है चौड़ाई, विड्थ जो होता है ये आपका चौड़ाई होता है। और यहाँ पे आपको पूछा है विड्थ, विड्थ यानी आपके चौड़ाई से संबंधित है। ये जो भाग होता है ना, ये आगे का आपने देखा होगा, ये जो आगे का भाग होता है इसका कार्य होता है लकड़ी की कितना छीलना है इसकी चौड़ाई को सीमित करना। यानी क्या करते हैं जो लकड़ी काम करते हैं वो इस भाग को, ये लोहे का पत्ती होता है, इस पत्ती को अगर नीचे कर देते हैं तो आपकी जो लकड़ी होती है वो बहुत ही पतली छीलने लगती है। और वही इसे अगर ऊपर कर देते हैं तो इसके जो बीच गैप होता है वो थोड़ा बढ़ जाता है और लकड़ी और मोटी छीलने लगती है। तो ये जो यक्स के रूप में चिन्हित भाग है ना, इससे मेंटेन करते हैं विड्थ यानी उसकी चौड़ाई को, यानी आपकी लकड़ी को कितनी पतली छीलनी है या फिर कितनी मोटी छीलनी है, यही इससे एडजस्ट करते हैं। तो यहाँ पर एक्स के रूप में चिन्हित भाग है वो कहलाएगा आपका विड्थ। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर कि which is elbow. Elbow के बारे में कौन नहीं जानता। दोस्तों नॉर्मली घरों में जो वायरिंग होती है, मान लीजिए आपका ये एक पाइप आया हुआ है और यहाँ पर एक नीचे मान लीजिए पाइप गया हुआ है, तो इसमें पाइप में होता क्या है कि यहाँ पर इन दोनों पाइप को जोड़ने के लिए एक प्रकार का एक टुकड़ा होता है, पाइप का ही टुकड़ा, जिसका यूज किया जाता है। तो करते क्या है, आपका एक पाइप तो ये गया हुआ है और एक पाइप आपका ये आया हुआ है, तो दोनों पाइप को आपस में जोड़ने के लिए एक अलग से पाइप होती है जिसे कि बाज़ार में आप खरीद के लाते हैं बाहर से, तो ये आपका कुछ इस प्रकार का भाग होता है। आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये आपका ये जो भाग है वो अलग से मार्केट में मिलता है, जिसे कि हम बोल जानते हैं, किस नाम से जानते हैं, इसे हम एल्बो के नाम से जानते हैं। तो एल्बो जो होता है वो कई आकार का होता है, आपका कुछ इस प्रकार का होता है और कई अलग-अलग आकार का होता है। तो यहाँ पर सही आकार जो होगा यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर बी, आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का बना हुआ है। तो ये आपका एल्बो होगा और ये इसकी जो चौड़ाई होती है वो अलग-अलग चौड़ाई के हिसाब से बाज़ार में मिलता है। यानी ये आपका पतला भी हो सकता है, ये एल्बो आपका पतला भी हो सकता है, हो सकता है ये आपका इतना मोटा हो, ठीक है। तो ये अलग-अलग साइज का भी एल्बो जो होता है वो मिलता है। तो एल्बो के बारे में आप सभी जानते होंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर। दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है वो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको बताना है कि नेम ऑफ the symbol, ये आपको एक सिंबल दिया हुआ है, ये आपको एक सिंबल दिया हुआ है, बहुत ही आसान सा सिंबल है। आपको बताना है कि ये जो सिंबल है वो कौन सा सिंबल है, इस सिंबल का नाम क्या है। तो इस सिंबल दोस्तों जो है ये सिंबल आपका कहलाता है एस सी आर। क्या कहलाता है? S C R. आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कुछ सिंबल के बारे में। तो सिंबल के बारे में हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप उस वीडियो को देख सकते हैं तो देख लीजिएगा, क्योंकि अगर आप उस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको और भी बहुत सारे क्वेश्चंस जो होते हैं वो सॉल्व हो जाएंगे। और उस वीडियो में सिंबल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं अब तक एग्जाम में वो सभी उसमें कवर किए गए हैं, जिससे कि आप और भी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि यहाँ पर यहाँ तो एस सी आर हो गया और दसवां क्वेश्चन हमारा है what is the name of the part marked X, यानी यहाँ पर एक्स के रूप में चिन्हित जो भाग है उसका नाम क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर जो एक्स के रूप में चिन्हित भाग है उसका नाम है थ्रेड, यानी थ्रेड यानी धागा होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है और आप सभी इसके बारे में अच्छे जानते होंगे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्यारहवां प्रश्न हमारा है आइडेंटिफाई the symbol. ये जो सिंबल है इसको आपको आइडेंटिफाई करना है। आइडेंटिफाई मतलब ये किस चीज़ का सिंबल है ये बताना है। तो ये सिंबल किस चीज़ का है दोस्तों? नॉर्मली आप जानते होंगे जो प्रतिरोध होता है, प्रतिरोध को मापते हैं हम, प्रतिरोध का मात्रक होता है क्या होता है? ओम। प्रतिरोध का मात्रक जो होता है वो होता है ओम, ठीक है। ये तो आप सभी अच्छे जानते हो और अगर नहीं जानते हैं तो जान जाइए। प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम और ओम का एक सिंबल होता है जिसको हम डिनोट करते हैं कुछ इस प्रकार। ये ओम का सिंबल होता है। दोस्तों ओम जो प्रतिरोध होता है इसको प्रतिरोध को मापने के लिए हम ओम मीटर का प्रयोग करते हैं। वहीं एक होता है आपका अमीटर, अमीटर से हम धारा का मापन करते हैं और एक आपका होता है वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर से हम वोल्टेज को मापते हैं।
वही आपका एक बचा हुआ है वाट मीटर। तो वाट मीटर से हम शक्ति यानी एक प्रकार से जो आपका पी से डिनोट करते हैं, पी यानी शक्ति यानी पावर को मापने का कार्य करते हैं। तो आपको यहाँ पे पूछा हुआ है कि ये सिंबल किसका है, तो आप देख रहे हैं कि इसके सिंबल में आपका ओम बचा हुआ है, साफ साफ देख सकते हैं, और आपका यहाँ पे एक इस प्रकार का बना हुआ है। दोस्तों ये जो सिंबल है ये आपका ओम मीटर का है, किसका है, ओम मीटर का। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको अगर ज़रा भी नॉलेज है, अगर आपने अपनी पिछली कक्षा में अगर हाई स्कूल में भी अच्छे से पढ़ा होगा विद्युत चैप्टर को, तो आप इंजीनियरिंग ड्राइंग के बहुत से क्वेश्चंस को, सिंबल रिलेटेड क्वेश्चंस को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस प्रश्न से आपके दो क्वेश्चन मैं बताने वाला हूँ। बारहवां क्वेश्चन है कि which is N P N transistor. दोस्तों ट्रांजिस्टर जो होते हैं वो आपके दो प्रकार के होते हैं। ट्रांजिस्टर जो होते हैं वो आपके दो प्रकार के होते हैं। एक आपका होता है एन पी एन ट्रांजिस्टर और एक आपका होता है पी एन पी ट्रांजिस्टर। ये दो ट्रांजिस्टर आपको पता होना चाहिए, इसका सिंबल पता होना चाहिए। तो आपको पूछा हुआ है कि एन पी एन ट्रांजिस्टर का सिंबल कौन सा होता है, तो ध्यान दीजिएगा, अगर आपको एक प्रकार का ये सिंबल बना हुआ है, ठीक है, पेपर में आपको इसी प्रकार का सिंबल दिखेगा और यहाँ पे आपको लिखा होगा, यहाँ पे ई यानी एमीटर, यहाँ पे बी यानी बेस और यहाँ पे सी यानी कलेक्टर। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आपको ये सिंबल जो मैं बना रहा हूँ ये उल्टा भी बना सकता है और आपको यहाँ पे ऑप्शन में तो कुछ इस प्रकार का दिख रहा होगा, पर आपको पेपर में आपको यहाँ पे एक गोला भी हो सकता है देखने को मिल जाए। तो होगा क्या, अगर यहाँ पे आपको बहुत ही ध्यान से देखना है कि अगर आपके सिंबल में यहाँ पे आपका सिंबल बन गया, सिंबल तो आपको याद हो ही गया होगा, अगर आपके सिंबल पे यहाँ पर इस वाले पार्ट में अगर एरो बाहर की तरफ जा रहा है, अगर ये एरो बाहर की तरफ जा रहा है तो ये आपका एन पी एन ट्रांजिस्टर हो जाता है। ये आपका एन पी एन ट्रांजिस्टर हो जाता है यदि एमीटर से धारा बाहर की ओर जा रही हो। वहीं दोस्तों अगर ये सिंबल जो है, अगर ये एरो ऊपर की तरफ जाता है, मान लीजिए अगर आपको प्रश्न में दे दिया है कि ये सिंबल ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये जो आपका सिंबल हो जाएगा, ये जो आपका ट्रांजिस्टर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा पी एन पी ट्रांजिस्टर। तो इन दो प्रश्नों को आपको बहुत ही ध्यान से समझ लेना है। आपको पी एन पी या फिर एन पी एन दोनों ही पूछा जा सकता है। तो I think आप समझ गए होंगे। आपको यहाँ पे पूछा हुआ है कि एन पी एन ट्रांजिस्टर, तो एन पी एन ट्रांजिस्टर का आप सिंबल देखेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है वह हमारा करेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर जो एरो है वो आपका बाहर की ओर निकला हुआ है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में चलते हैं, which is U S B male connector, which is U S B male connector, तेरहवां क्वेश्चन हमारा है। तो यू एस बी के बारे में कौन नहीं जानता, आप सभी के पास फ़ोन वगैरह मोबाइल वगैरह तो होगा ही। तो आपकी मोबाइल जो होती है जिसमें एक वायर लगा होता है, एक जो पिन होता है जिसे कि आप मोबाइल में अपने चार्ज के टाइम लगाते हैं, और एक जो पिन होता है जिसे कि आप अपने चार्जर में कनेक्ट करते हैं। तो चार्जर में जो कनेक्ट करते हैं ना वही आपका यूएसबी कहलाता है। यहाँ पे अगर आप ऑप्शन में भी देखेंगे तो आपको ऑप्शन नंबर सीधे दिख रहा होगा, ये ऑप्शन नंबर बी ही हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है Identify the socket spanner type. दोस्तों सॉकेट स्पैनर क्या होता है, स्पैनर के बारे में जानते होंगे। अगर आप अपना साइकिल वगैरह दुकान पे बनाए जाते हैं किसी साइकिल की दुकान पे, तो वो एक स्पैनर रखे होते हैं। स्पैनर जो कि कुछ इस आकार का होता है, ये स्पैनर जो होता है कुछ इस प्रकार का एक भाग होता है जो कि इससे साइकिल वगैरह या फिर किसी भी मशीन को कसने का काम किया जाता है। तो इसमें होता क्या है, इसमें जो आपका गोला भाग होता है जिसको कि फंसा कर नट बोल्ट को कसा जाता है, ये जो भाग होता है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस भाग के अंदर कुछ लाइनिंग कटी होती है, इस प्रकार की लाइनिंग कटी होती है। तो इस लाइनिंग की संख्या क्या होती है, यही आपको यहाँ पे पूछा हुआ है। तो ये जो स्पैनर की ये कटी हुई भाग है, ठीक है, जिसको कि अंदर यहाँ पे नट को डालकर कसा जाता है, तो इसके अंदर जो कटी हुई भाग होती है उसकी संख्या जो होती है वो 12 पॉइंट डीप यानी गहरी होती है। 12 पॉइंट आपको याद रखना है। तो जो स्पैनर में जो कटे हुए सॉकेट के भाग होते हैं वो 12 होते हैं, इसकी संख्या कितनी होती है, 12। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही हमारा यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which is the single phase AC motor system symbol. तो यहाँ पर सिंगल फेज एसी मोटर का सिंबल क्या है, AC motor, single phase AC motor आप समझते हैं। सिंगल फेज एसी मोटर सबसे अच्छा इसका एग्जाम्पल जो है वो है आपका फैन। जो आपका फैन यानी पंखा होता है, इसमें आपका सिंगल फेज इंडक्शन मोटर ही यूज होता है। तो ये जो फैन आपका हो गया, इसमें जो single phase induction motor AC motor use होता है, इसका सिंबल आपको पूछा हुआ है। तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आपको यहाँ पे सिंबल में दिख रहा होगा कि यहाँ पे कुछ, यहाँ पे एक, यहाँ पे गया हुआ है, गोला बना हुआ है, एम है इसके अंदर, और यहाँ पे ये इस प्रकार का सिंबल है। पर दोस्तों आपको एग्जाम में हो सकता है कि आपको इस प्रकार भी दे सकता है, आपको यहाँ पर एम बना देगा और यहाँ पे कुछ इस प्रकार का आपको सिंबल एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। दोस्तों जरूरी नहीं है कि ये आपका इसी प्रकार हो, आपका ये इस प्रकार भी हो सकता है जो कि आपके एसी सिंगल फेज मोटर का ही सिंबल होगा। तो इस सिंबल को आपको बिल्कुल रट लेना है। दोस्तों अगर आप वीडियो को एक से दो बार देख लेते हैं ना तो आपको हर एक प्रश्न बिल्कुल दिमाग में घुस जाएगा, आपको रटने की आवश्यकता ही नहीं होगी। अगले प्रश्न में चलते हैं, आइडेंटिफाई द टूल. इस टूल का नाम क्या है? आइडेंटिफाई द टूल, इस टूल का नाम क्या है आपको बताना है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इस टूल का नाम क्या है? दोस्तों नॉर्मली ये टूल है, इसका कार्य क्या होता है, जो लकड़ी का काम करने वाले कारपेंटर होते हैं वो किसी लकड़ी का मान लीजिए गुटका है तो इसको यहाँ पर ऐसे लगाते हैं और इससे यहाँ पर हथौड़ी से यानी हैमर से ठोकने का कार्य करते हैं और ठोक कर इस लकड़ी को छीलने का काम करते हैं। तो इसका आपको नाम बताना है। तो दोस्तों इसका जो नाम है वो है scraper knife. Scraper knife, scraper आप नाम से ही इस पे स्पष्ट होता है कि स्क्रैपर यानी स्क्रैप करना यानी छीलना। तो स्क्रैपर नाइफ इसका नाम है, इसके नाम को आपको याद रखना है। आपने नॉर्मली देखा होगा जो लकड़ी वकड़ी छीलते हैं ना, तो वो इसी प्रकार का एक उपकरण रखे होते हैं जिससे कि लकड़ी को छीलते हैं और उसे क्या करते हैं, पतला करने का काम करते हैं, उसकी साइज़ को फिटिंग वगैरह करना का काम करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोलह क्वेश्चन हमारे हो गए। अगला हमारा सत्रहवां क्वेश्चन है, what is the material for the given grade of a फास्टनर, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इंग्लिश में हो सकता है ना समझ में आया हो तो मैं आपको बता दूं कि ये सिंबल आप देख रहे होंगे, ये आपका एक नट का सिंबल है। नट जानते हैं ना, नट और बोल्ट आपके दो होते हैं। तो ये जो नट है ना, ये किस पदार्थ का बना होता है? क्या ये लोहे का बना होता है, क्या ये तांबे का बना होता है, क्या ये पीतल का बना होता है? दोस्तों यही आपको बताना है। तो ये जो होता है ये आपका बना होता है कार्बन स्टील का। क्या बना होता है? ये आपके स्टील का बना होता है, जो कि कार्बन स्टील का बना होता है। हो सकता है आपको ऑप्शन में दो ऑप्शन देखने को मिल जाए, आपको देखने को मिल जाए हाई कार्बन स्टील, आपको देखने को मिल जाए हाई कार्बन स्टील, और आपको दूसरा ऑप्शन देखने को मिल जाए लो कार्बन स्टील, ठीक है, लो कार्बन स्टील आपको भी देखने को मिल जाए। तो दोस्तों आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। जो ये नट बना होता है ना, ये आपका बना होता है हाई कार्बन स्टील का, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कार्बन स्टील दिया हुआ है, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। पर आपको याद रखना है कि यहाँ पे ये हाई कार्बन स्टील का आपका जो नट होता है वो बना होता है, क्योंकि आपने देखा होगा जो नट होता है वो काफ़ी सॉलिड होता है। अगर आप उसे पीटते भी हैं हथौड़ी से तो उसमें कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है, काफ़ी आपको मेहनत करना पड़ता है, तो वो काफ़ी सॉलिड होता है। हाई कार्बन स्टील का जो बना होता है कोई भी धातु, तो वो काफ़ी ही सॉलिड होता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है which is the symbol of variable resistor. Variable resistor यानी कि ऐसा प्रतिरोध जो कि जिसे कि घटाया जा सके और बढ़ाया जा सके, यानी वेरिएबल रजिस्टर आपको बताना है। तो वेरिएबल रजिस्टर का जो सिंबल होता है वो होता है कुछ इस प्रकार। ये आपका रजिस्टर का सिंबल होता है और वेरिएबल रजिस्टर का सिंबल जो होता है कुछ इस प्रकार का होता है। ये आपके वेरिएबल रजिस्टर का सिंबल होता है, यानी कि एक प्रकार से इस प्रतिरोध को आप घटा बढ़ा भी सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको बिल्कुल भी लोड नहीं लेना है दिमाग पे, आपको बस इसको याद रखना है। अगला प्रश्न आपका है उन्नीसवां, which is the symbolic representation of snap headed rivet. दोस्तों रिवेट का सिंबल क्या होता है? इन चार ऑप्शन में से रिवेट का सिंबल कौन सा होगा ये आपको बताना है। तो रिवेट तो आप सभी अच्छे जानते होंगे, जो स्नैप हैंडेड रिवेट होता है इसका सिंबल कुछ इस प्रकार का होता है। ये आपके स्नैप हैंडेड रिवेट का सिंबल होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला अगला जो क्वेश्चन है और हमारा आखिरी प्रश्न है कि identify the type of coast line. दोस्तों कोस्ट लाइन जो होता है समुद्र तटीय भाग को कहा जाता है। मान लीजिए आपका ये समुद्र है ना, ये आपका समुद्र है, तो समुद्र के जो किनारे होते हैं, जो तट होते हैं, जहाँ से लोग मछली वगैरह पकड़ते हैं मछुआरे, तो इस तटीय भाग जो होता है इसमें इस फिगर में किस भाग को दर्शाया हुआ है ये आपको बताना है। तो ये जो आपकी जो लाइनिंग है ना, ये लाइनिंग जो है ये स्टीप कोस्ट को यानी तटीय भाग को दर्शाता है। समुद्र के किनारे जो ये आपका समुद्र ही है, ये जो आपका है ये समुद्र है, इसमें पानी भरा हुआ है और इसके किनारे जो इस सिंबल बना हुआ है ना, ये क्या दर्शाता है यही आपको बताना है। तो ये दर्शाता है आपके स्टीप कोस्ट, स्टीप कोस्ट यानी होता है आपका समुद्र तटीय भाग को दर्शाता है, समुद्र के तटीय भाग को दर्शाता है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टीप कोस्ट जो है वही हमारा इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो दोस्तों हमने यहाँ पे 20 टोटल क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया है। आप अगर इस पूरे पीडीएफ को, पूरी वीडियो को देख लेते हैं तो आपके 6 में से 6 अंक कोई भी काट नहीं सकता है, आपको 6 में से 6 अंक 100% मिल जाएगा। और अगर आपको सिंबल से रिलेटेड और भी क्वेश्चन सॉल्व करना है, जो कि प्रीवियस ईयर के एग्जाम में अब तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी क्वेश्चन को एक वीडियो बनाई गई है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। जिसके बाद आपको सिंबल से रिलेटेड भी कोई भी क्वेश्चंस नहीं छूटने वाला है। तो दोस्तों फाइनली अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको ITI study material से संबंधित हर प्रकार की वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, उसकी प्लेलिस्ट अवेलेबल है। पिछले बार हमने जो भी क्वेश्चन सेट करके आपको दिया था उसमें से टोटल हमारे ही प्रश्न पूरे की पूरी छपे हुए थे प्रश्न में, आप जाके प्लेलिस्ट में चेक भी कर सकते हैं। तो अगर आप आगे भी अच्छे मार्क्स से आईटीआई एग्जाम में पास होना चाहते हैं तो उन वीडियोज़ को देख कर एग्जाम देने जाएं।